जिंदगी में कोई खुशी न थी, फिर भी शादी से पहले खुश रहा करती थी। हरदम हंसना, बोलना, सहेलियों की महफिल मुझ बन सोनी होती। शादी हो गई तो दुनिया बदल गई। चंद दिन सुकून के गुजरे, फिर मुझे चुप लग गई। लगता था जैसे बहुत कुछ गम हो गया है। वो हंसना हंसाना, सिखियों सिंह आना जाना सभी जैसे ख्वाब हो गया। मैट्रिक में थी, अबू बीमार हुए। ईफे क्या तो वो हमें खैर बात कह गए। आगे पढ़ने का ख्वाब इधौरा रह गया। जल्द ही फिक्र माश ने आ घेरा। अम्मी टीचर बनाना चाहती थीं और मैं एयर होस्टेस बनना चाहती थी। मेरी एक सहेली गरीब माँ बाप की बेटी थी। उसने इंटरव्यू दिया और हवाई मेज़बान मुंतखब हो गई। तभी से मुझको इस जॉब में कशिश महसूस हुई। शहला बताती थी कि हवाई मेज़बान की तनख्वाह बहुत अच्छी होती है, जबकि टीचर को प्राइवेट स्कूल वाले इतनी भी उजरत नहीं देते कि स्कूल आने जाने का खर्चा ही निकल आए। ऐसी नौकरी में भला दिन कैसे फिर सकते थे। अम्मी ने बहुत मना किया कि रात की ड्यूटी करना पड़ेगी, क्यों कर घर से बाहर रहोगी। मैं न मानी। जिंदगी सुधारने के ख्वाब आंखों में बसाकर हवाई मेज़बान होने का इरमान लिए इंटरव्यू देने चली गई। शहला ने मदद की और मुझे मेरे ख्वाब की ताबीर मिल गई। मैं एयर होस्टेस मुंतखब हो गई।
क्या बताऊं वो दिन मेरे लिए कितनी बड़ी खुशी लेकर आया था। हवाई मेज़बान के तौर पर पहला सफ़र करने से पहले ही हवाओं में उड़ने लगी थी। तरबियत मुकम्मल हो गई और मैंने ड्यूटी ज्वाइन कर ली। उन दिनों में बेहद खुश थी। अभी ड्यूटी देते साल भी न हुआ था कि कुदरत ने तहसीन साहब से मिलवा दिया। वो लाहौर से कराची जा रहे थे। इस फ्लाइट पर मेरी ड्यूटी थी। दौरान सफ़र कुछ इस अंदाज से हम कलाम हुए कि उनका शाइस्ता अंदाज दिल में घर कर गया। जब जहाज़ ने लैंड किया और मुसाफिर हैंड बैग वगैरह संभाल कर बाहर जाने लगे तो उन्होंने अपना कार्ड मुझे दे दिया। मैंने भी उज़रा अखलाक रख लिया। ड्यूटी देकर घर आई तो बार बार तहसीन साहब का चेहरा निगाहों में आने लगा। न जाने कैसा जादू था इन खामोश और गहरी आंखों में कि रात भर नींद न आई। तभी पर्स से कार्ड निकाल कर देखने लगी कि कौन है। पूरा नाम पता दर्ज था। पेशा गोल्ड स्मिथ लिखा था। गोया सिराफ थे सोने चांदी के बियोपारी, सोने में खेलने वाले। अल्लाह जाने क्यों कर उन्होंने मेरा फ़ोन नंबर मालूम कर लिया, जबकि मैं चाहते हुए भी उनको फ़ोन नहीं कर सकी।